दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे राष्ट्रपति यानी President of India से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम उनकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें और परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को भी तैयार कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट, भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। इसमें हम राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कंटिन्यू करेंगे। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? ऑप्शन है एक बार, दो बार, तीन बार या जितनी बार चाहे। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर जितनी बार चाहे, ऑप्शन डी। आप याद कर लीजिए कि कोई भी व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में पद धारण करता है या कर चुका है, संविधान के अनुच्छेद सत्तावन के तहत उस पद के लिए पुनर्निर्वाचित हो सकता है और पुनर्निर्वाचन के संबंध में संविधान में किसी भी सीमा का उल्लेख नहीं किया गया है। तो याद रखिएगा, भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर जितनी बार चाहे पुनर्निर्वाचन के लिए खड़ा हो सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार हैं जो किसके पास है? ब्रिटिश राजा या रानी के पास, यूएसए के राष्ट्रपति के पास, पाकिस्तान के राष्ट्रपति या फ्रांस के राष्ट्रपति के पास। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो ब्रिटिश राजा या रानी के पास है। दोस्तों याद रखिएगा, भारत में संसदीय शासन प्रणाली का अनुसरण किया गया है जो कि ब्रिटेन की शासन प्रणाली पर आधारित है, इसलिए भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार हैं जो ब्रिटिश राजा रानी के पास हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन और कारण से संबंधित ये प्रश्न है आपके लिए। कथन है कि भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है। कारण है कि भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, ए सही और आर गलत हो जाएगा। कैसे? तो आप जान लीजिए कि ए सही किंतु आर गलत है। अगर देखा जाए तो भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होता है जबकि ब्रिटेन का राजा वंशानुगत होता है, इसलिए दोनों भिन्न होता है। भारत का राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख होता है जबकि अमेरिकी राष्ट्रपति वास्तविक प्रमुख है, इसलिए ये दोनों भिन्न हैं एक दूसरे से। भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति के पद से नहीं मिलता है। तो ए सही और आर गलत हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन के लिए उपबंध कर सकता है किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 160, एक सौ बासठ, एक सौ पैंसठ या 310। तो सही उत्तर अनुच्छेद 160 में ऑप्शन ए याद रखिएगा, सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 160 के तहत राष्ट्रपति आकस्मिक या असाधारण परिस्थितियों में राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन के लिए उपबंध कर सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता। प्रधानमंत्री की नियुक्ति का, राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का, रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर होने का या देश के किसी भाग में आपातकालीन स्थिति लागू करने का। तो सही उत्तर है, भारत का संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक के अनुसार राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार राज्यों के राज्यपाल के पास है, न कि राष्ट्रपति के पास। अगले प्रश्न पर आते हैं, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? और ये प्रश्न बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है, लेकिन बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो सही उत्तर है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति जो हैं वो कहाँ से थे? तो याद रखिएगा बिहार से। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और वो संविधान सभा के अध्यक्ष भी रहे थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार राज्य से थे। अगला प्रश्न है कि दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति कौन थे, आपको बताना है। तो सही उत्तर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों आप जान लीजिए कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगातार तीन अवधि तक 1950 से उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक भारत के राष्ट्रपति रहे, जिनमें से 26 जनवरी 1950 को वे संविधान सभा के अध्यक्ष होने के कारण भारत के राष्ट्रपति बने और उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ सत्तावन में वे क्रमशः प्रथम और द्वितीय राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे। अगला प्रश्न है, सर्वसम्मति से निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति कौन थे, आपको बताना है। तो सही उत्तर एन संजीव रेड्डी यानी नीलम संजीव रेड्डी। याद रखिएगा एन संजीव रेड्डी सर्वसम्मति से यानी निर्विरोध भारत के राष्ट्रपति चुने जाने वाले एकमात्र व्यक्ति हैं। उनका कार्यकाल 1977 से उन्नीस सौ बयासी तक था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित भारत के राष्ट्रपतियों में कौन दार्शनिक राजा या फिलासफिकर, फिलासफी, फिलासफर किंग अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? तो उत्तर है डॉक्टर राधाकृष्णन। दोस्तों आप जान लीजिए भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दार्शनिक राजा अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबद्ध रहा है? आपको बताना है। V V Giri, N Sanjiva Reddy, K R Narayanan या जाकिर हुसैन। तो सही उत्तर है दोस्तों, आप जान लीजिए, भारत के चौथे राष्ट्रपति वी वी गिरी। चौथे राष्ट्रपति यानी वाराह वेंकट गिरी, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ उनहत्तर से 1974 तक था। ये ट्रेड यूनियन आंदोलन से जुड़े रहे थे। वे दो बार अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है? तो उत्तर है doctor A P J Abdul Kalam को। दोस्तों, भारत के व्यक्ति के अनुसार ग्यारहवें राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam को मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है और अग्नि मिसाइल के निर्माण में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। अगला प्रश्न है, भारत के निम्न मुख्य न्यायाधीशों में किस एक ने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो आप जान लीजिए, राष्ट्रपति के रूप में जस्टिस एम हिदायतुल्लाह ने कार्य किया है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। जस्टिस एम हिदायतुल्लाह ने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर के दौरान कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। अगला प्रश्न है, कौन से राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में उपस्थित हुए थे जब सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति के निर्वाचन विवाद की सुनवाई कर रहा था? ऑप्शन है doctor Zakir Hussain, V V Giri, Fakhruddin Ali Ahmed या नीलम संजीव रेड्डी। तो सही उत्तर V V Giri, option B. दोस्तों, राष्ट्रपति वी वी गिरी राष्ट्रपति निर्वाचन में भ्रष्ट आचरण के आरोप में विवाद की सुनवाई के समय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश एम एम सीकरी की अध्यक्षता वाली पीठ के सम्मुख उपस्थित हुए थे। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रपति के आर नारायणन किस क्रम पर निर्वाचित हुए थे? नौवें, दसवें, ग्यारहवें या बारहवें? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा दसवें। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रपति के आर नारायणन व्यक्ति के अनुसार क्रम में भारत के दसवें राष्ट्रपति थे, जबकि कार्यकाल के अनुसार क्रम में वे बारहवें राष्ट्रपति थे। अगला प्रश्न है, भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ये भारत के द्वितीय राष्ट्रपति थे, यानी उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक जो है राजेंद्र प्रसाद के बाद राष्ट्रपति पद के जो है चौथे कार्यकाल यानी उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक राष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे, जो स्वतंत्र भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। अगला प्रश्न है, किसे भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार मिला था? ऑप्शन है doctor Zakir Hussain, doctor Rajendra Prasad, doctor V V Giri या डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तो सही उत्तर डॉक्टर एस राधाकृष्णन को। याद रख लीजिए कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राष्ट्रपति बनने से पूर्व ही उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न सम्मान से सम्मानित हो चुके थे और राष्ट्रपति के रूप में इनका कार्यकाल वर्ष उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत के कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला था? V V Giri, M Hidayatullah, B D Jatti या उपर्युक्त सभी? तो सही उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त सभी ने। दोस्तों V V Giri, H M Hidayatullah और बी डी जत्ती, इन तीनों ही व्यक्तियों ने कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर डॉक्टर जाकिर हुसैन। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। इनका कार्यकाल तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ से तीन मई तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक था। फखरुद्दीन अली अहमद द्वितीय और doctor A P J Abdul Kalam तृतीय मुस्लिम राष्ट्रपति थे। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया गया था किसके द्वारा? तो उत्तर आप जान लीजिए, एडविन ल्यूटियंस के द्वारा। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। ब्रिटिश वास्तुकार एडविन लुटियंस द्वारा राष्ट्रीय भवन, राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया गया था और ये भवन भारत के राष्ट्रपति का सरकारी आवास है। अगला प्रश्न है कि 25 जुलाई 2012 को प्रणब मुखर्जी ने भारत के किस क्रम के राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया था? तो सही उत्तर तेरहवें। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्रणब मुखर्जी 25 जुलाई 2012 बारह को भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किए थे। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हैं और ये व्यक्ति के अनुसार भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार यानी विवेकाधिकार के अंतर्गत क्या प्राप्त है? वित्तीय आपातकाल घोषित करना, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति या मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति? तो सही उत्तर है प्रधानमंत्री की नियुक्ति, ऑप्शन सी। दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार यानी विवेकाधिकार के अंतर्गत लोकसभा में किसी भी दल या चुनाव पूर्व गठबंधन के बहुमत न प्राप्त करने पर प्रधानमंत्री की नियुक्ति करने का अधिकार प्राप्त है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला अराजनीतिज्ञ राष्ट्रपति कौन था? Doctor Zakir Hussain, doctor APJ Abdul Kalam, doctor S Radhakrishnan या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद? तो सही उत्तर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। दोस्तों याद रखिएगा, भारत के पहले अराजनीतिज्ञ राष्ट्रपति ग्यारहवें राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे। उनका कार्यकाल 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक रहा था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तीन महीने, छह महीने, नौ महीने या अनिश्चित काल के लिए? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर छह महीने। दोस्तों, राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश संसद के दोनों सदनों की मंजूरी मिलने पर छह महीने के लिए लागू रहता है, जबकि संसद के दोनों सदनों द्वारा मंजूरी न मिलने पर छह सप्ताह की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहता है।
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। संविधान में बयालीसवां संशोधन पारित किए जाते समय भारत का राष्ट्रपति कौन था? आप जानते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये 1976 का संशोधन है और इस समय आपको बताना है कि भारत के राष्ट्रपति कौन थे। तो सही उत्तर फखरुद्दीन अली अहमद। दोस्तों आप जान लीजिए संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन पारित किए जाते समय भारत के राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं कौन? तो यहाँ पर संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानमंडलों के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तो सही उत्तर एक, तीन और चार, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों संविधान का अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल का जो है इनके सदस्यों का प्रावधान करता है, जिसमें जो सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदनों यानी लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं और दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं। और दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा अंतः स्थापित किया गया था। लेकिन अभी जो आ, आप जान लीजिए राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जम्मू और कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को अभी शामिल नहीं किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व की सूचना आवश्यक है? आपको बताना है। तो सही उत्तर ये अवधि चौदह दिन की है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग संविधान के अतिक्रमण के आधार पर चलाया जा सकता है जब संसद का कोई सदन इस प्रकार आरोप लगाए। संविधान के अनुच्छेद इकसठ दो के अनुसार ऐसा कोई आरोप तब तक नहीं लगाया जा सकेगा जब तक कि ऐसा आरोप लगाने की प्रस्तावना किसी ऐसे संकल्प में अंतर्विष्ट नहीं है जो कम से कम चौदह दिन की ऐसी लिखित सूचना के दिए जाने के पश्चात प्रस्तावित किया गया हो। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह क्षमादान करे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, आपातकाल की घोषणा करे या फिर अध्यादेश जारी करे। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। दोस्तों आप जान लीजिए कि अनुच्छेद 124 के खंड चार के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को उसके पद से तब तक नहीं हटाया जाएगा जब तक साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर ऐसे हटाए जाने के लिए संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा और उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा समर्थित समावेदन राष्ट्रपति के समक्ष उसी सत्र में रखे जाने पर राष्ट्रपति ने उसे हटाने का आदेश न दे दिया हो।
अगला प्रश्न है, कथन और कारण से संबंधित है। यहाँ पर कथन है राष्ट्रपति संसद का भाग है, बिल्कुल सही है। कारण है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक बिना राष्ट्रपति की स्वीकृति के कानून नहीं बन सकता है। तो कथन के बाद क्योंकि लगाने पर अगर जो कारण जो है सेट बैठता हो तो ए और आर दोनों सही हो जाएंगे और आर ए की सही व्याख्या करता है। तो आप देख लीजिए, राष्ट्रपति संसद का भाग है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ये संसद के भाग हैं, क्योंकि कोई भी विधेयक जो सदन संसद के द्वारा पारित कर दिया जाए बिना राष्ट्रपति की स्वीकृति के कानून नहीं बन सकता है। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। अगला प्रश्न है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है किसके द्वारा? तो उत्तर है राज्य के राज्यपाल के द्वारा। क्यों? आप जानते हैं दोस्तों, जब किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तो अनुच्छेद 356 के अंतर्गत वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू होता है। राष्ट्रपति शासन लागू किए जाने पर उस राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य के शासन का संचालन किया जाता है, क्योंकि राज्यपाल जो है राष्ट्रपति का प्रतिनिधि है राज्यों में। अगला प्रश्न है कि नीचे कथन और कारण दिए गए हैं, इसके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा जो है सही है। कथन है संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है, बिल्कुल सही है, और राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है, तो ये आपका सही नहीं है। ए सही किंतु आर गलत है। दोस्तों आप जान लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद तिरपन के तहत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में होती है, कथन सही है। अनुच्छेद चौहत्तर एक के तहत राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है और इस प्रकार कारण आर गलत है, क्योंकि राष्ट्रपति की शक्तियों पर संविधान के अंतर्गत सीमाएं अभ्यारोपित की गई हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं कैसे? तो आप जानते हैं भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करते हैं। याद रखिए, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन में कहा गया है, और ये भी कहा गया है कि जिसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होगी और वह इसका प्रयोग इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। ये व्यवस्था अनुच्छेद तिरपन एक में वर्णित है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है, इसी के आधार पर आपको उत्तर देना है। तो कथन है आपका कि संघ की कार्यपालिका शक्तियां भारत के राष्ट्रपति में निहित हैं, बिल्कुल सही हैं, और कार्यपालिका शक्तियां सरकार का व्यवसाय चलाने से संबंधित हैं, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ए और आर दोनों सही तो है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है।
अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांड राष्ट्रपति में निहित है, बिल्कुल सही है। और प्रधान सेनापति की हैसियत से राष्ट्रपति की शक्तियां विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र हैं, ये आपका सही नहीं है। तो याद रखिएगा ए सही किंतु आर गलत है, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव प्रकरण के लिए सही नहीं है। पहला है पदस्थ राष्ट्रपति की पदावधि जो है इससे पूर्व उत्तराधिकारी का चुनाव अवश्य हो जाना चाहिए, सही है। राष्ट्रपति अपना पदभार ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष तक पद पर बने रहेंगे, बिल्कुल सही है। और राष्ट्रपति का उत्तराधिकारी आने तक कार्यकाल की समाप्ति पर भी वह पद पर बना रहेगा, सही नहीं है। निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका, यहाँ पर अपूर्ण रहने पर यहाँ पर देख सकते हैं आप, थोड़ा सा कंफ्यूजन था। राष्ट्रपति का उत्तराधिकारी आने तक कार्यकाल की समाप्ति पर भी वह पद पर बना रहेगा, ये जो है आपका सही है। और निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित किया जा सकता है, ये सही नहीं है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप जान लीजिए कि राष्ट्रपति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि निर्वाचक मंडल अपूर्ण है और अन्य सभी विकल्प आपके सही हैं। राष्ट्रपति के निर्वाचन के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था कि राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन को इस आधार पर न तो स्थगित किया जा सकता न ही अवैध ठहराया जा सकता है कि किसी राज्य विधानसभा को भंग कर दिए जाने के कारण निर्वाचक नामावली अधूरी थी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता यदि, कब नहीं पात्र होगा? तो यदि वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन या विधान परिषद का सदस्य हो तो वो जो है राज्य का मुख्यमंत्री मतदान नहीं कर सकता है, क्योंकि आप जानते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में जो निर्वाचक मंडल होता है उसमें लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं, विधान परिषद के नहीं। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपके तीन कथन दिए गए हैं। उसे भारत का जन्मा नागरिक होना चाहिए, सही है। उसे 35 वर्ष की उम्र पूरी कर लेनी चाहिए, बिल्कुल सही है। उसे संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए, ये आपका सही नहीं है। एक और दो आपके सही हैं। दोस्तों राष्ट्रपति पद के निर्वाचित होने के लिए अनुच्छेद अट्ठावन एक के अनुसार जो है भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, तो राष्ट्रपति पद के लिए भारत का नागरिक होना आवश्यक है, न कि भारत का जन्मा नागरिक। तो इसमें से आप देख सकते हैं कि जो सही है केवल और केवल दो सही है। उसे 35 वर्ष की उम्र पूरी कर लेनी चाहिए, उसे भारत का जन्मा नागरिक होना चाहिए, ये कहीं नहीं कहा गया है। उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की उम्र पूरी कर लेनी चाहिए, बिल्कुल सही। और संसद का नहीं बल्कि केवल लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। ऑप्शन बी केवल दो आपका सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? तो सही उत्तर है चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। दोस्तों, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा अनुच्छेद चौहत्तर एक में एक परंतु जोड़ा गया, जिसके तहत राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? वह संसद का एक संघटक भाग है। तो ये बिल्कुल सही है, वह संसद का एक संघटक भाग है। वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग लेता है, गलत है। वह प्रत्येक वर्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है, बिल्कुल सही है। वह किन्हीं परिस्थितियों में अध्यादेश लागू कर सकता है, बिल्कुल सही। तो ऑप्शन बी आपका सही नहीं है। दोस्तों, राष्ट्रपति पद जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्यासी यानी 79 के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति संसद का एक संगठक भाग है। अनुच्छेद छियासी एक के तहत वह प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है और वह संविधान के अनुच्छेद एक दो तीन यानी अनुच्छेद 123 के तहत विशेष परिस्थितियों में अध्यादेश जारी कर सकता है, लेकिन वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग नहीं लेता है। अगला प्रश्न है कि कौन से भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर नीलम संजीव रेड्डी। याद रखिएगा दोस्तों, भारतीय नीलम संजीव रेड्डी दो अवधियों में जो है लोकसभा के अध्यक्ष रहे थे और 1977 से 1982 तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति की क्षमा प्रदान करने की शक्ति में क्या शामिल नहीं है? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्षमा, लघुकरण, परिहार, विराम, प्रविलंबन, रोक और निरंतरता। तो यहाँ पर देखिए छः और सात, छः और सात इसमें शामिल नहीं है। ऑप्शन ई आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा, उसका प्रविलंबन, विराम या परिहार करने अथवा दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की शक्ति प्राप्त है, जिनमें सेना न्यायालय द्वारा दोषी सिद्ध किए गए मामले भी शामिल हैं।
अगला प्रश्न है कि किस प्राधिकार या किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त हैं? ऑप्शन है वास्तविक और लोकप्रिय, औपचारिक और विधिक, राजनीतिक और नाममात्र और संवैधानिक और नाममात्र। तो इसमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा? औपचारिक और विधिक तथा संवैधानिक और नाममात्र, दो और चार आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को संविधान के तहत जो प्राप्त अधिकार हैं वो औपचारिक और विधिक तथा संवैधानिक और नाम मात्र के हैं। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रपति बनने वाला प्रथम असमी यानी प्रथम असम के व्यक्ति कौन थे? तो सही उत्तर है फखरुद्दीन अली अहमद। दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति बनने वाले प्रथम असमी मूल के व्यक्ति फखरुद्दीन अली अहमद थे। उनके पिता एक असमी मुस्लिम थे। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी शक्ति राष्ट्रपति को है लेकिन किसी राज्य के राज्यपाल को नहीं है? ऑप्शन देखिए, मृत्यु सजा की माफी, राजनयिक शक्ति, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक पर निषेधाधिकार का प्रयोग या आपातकाल की घोषणा। तो सही उत्तर मृत्युदंड की सजा की माफी, राजनयिक शक्ति और आपातकाल की घोषणा। एक दो चार आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, अनुच्छेद बहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकते हैं। राजनयिक शक्ति केवल राष्ट्रपति के पास होती है। राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन और अनुच्छेद तीन सौ साठ से आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं, जबकि राज्यपाल के पास ये शक्तियाँ नहीं हैं। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न अगला है और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि राष्ट्रपति द्वारा प्रख्यापित अध्यादेशों के संदर्भ में कौन सा सही है। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही है। पहला है कि राष्ट्रपति द्वारा घोषित अध्यादेश की शक्ति कानून के समतुल्य है, बिल्कुल सही है, और संसद के द्वारा दोबारा बैठने पर बैठक की तारीख से तीन सप्ताह के बाद अध्यादेश निष्क्रिय हो जाता है, ये आपका सही नहीं है, केवल ए आपका सही है, ऑप्शन ए। तो दो ऑप्शन बी। दोस्तों आप जान लीजिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति है और इसका प्रभाव संसद द्वारा निर्मित कानून के समान होता है। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश को संसद के सत्र शुरू होने के बाद छः सप्ताह के अंतर्गत अनुमोदित होना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का दूसरा भाग, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के साथ विभिन्न राज्यों द्वारा राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र विषय से आयोजित परीक्षाओं के लिए भारतीय राजव्यवस्था खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।